Hi, welcome to my YouTube channel. आज हम लोग जो डिस्कशन करेंगे टॉपिक का नाम है CBD stone. तो नॉर्मली जब भी किसी पेशेंट को gallbladder stones डेवलप हो जाते हैं तो उनको ये सजेस्ट किया जाता है कि वो gallbladder का ऑपरेशन करा लें। उसके कुछ रीजंस होते हैं कि gallbladder की वजह से पेन हो सकता है, इसके अलावा CBD stones डेवलप हो सकते हैं और कई केसेस में वो स्टोन पैनक्रेटाइटिस भी कॉज कर सकते हैं। तो आज हमारा डिस्कशन CBD stones तक सीमित रहेगा। तो अगर किसी पेशेंट को CBD stone डेवलप हुए हैं या उनके gallbladder से स्टोन स्लिप होकर सीबीडी में चले गए हैं, तो ऐसे केसेस में पेशेंट को जनरली पेन होता है, इसके अलावा jaundice डेवलप होता है और कई लोगों को इचिंग वगैरह डेवलप होने लगती है या यूरिन येलो आने लग जाता है और कई बारी पेशेंट्स को फीवर भी डेवलप होता है। तो अगर कोई पेशेंट ऐसे हैं जिनको पहले से पता है कि gallbladder में stones हैं और उनको अगर पेन बढ़ गया है या उनको jaundice डेवलप हो रहा है तो उनको डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। और ऐसे केसेस में डॉक्टर सबसे पहले अल्ट्रासाउंड और liver फंक्शन टेस्ट कराते हैं। अल्ट्रासाउंड में यह पता चलता है कि gallbladder में stones हैं, साथ ही साथ कहीं सीबीडी में stones हैं या नहीं हैं, ये भी पता चलता है। सीबीडी का डायमीटर और कहीं स्वेलिंग तो नहीं है, वो भी पता चलता है। liver के अंदर कहीं बिलियरी रेडिकल्स डायलेटेड तो नहीं है, वो भी पता चलता है। और कई केसेस में stones अल्ट्रासाउंड में सीबीडी में दिख भी जाते हैं। इसके अलावा हमें साथ ही साथ पैनक्रेटाइटिस वाले टेस्ट भी कराने चाहिए, जैसे सीरम अमाइलेस, लाइपेस। उससे हम ये चेक करते हैं कि कहीं एसोसिएटेड पैनक्रेटाइटिस तो नहीं है, कहीं वो CBD stone स्लिप होके पैनक्रियास में तो नहीं चले गए और पैनक्रेटाइटिस तो कॉज नहीं कर दी है। तो ये सब टेस्ट कराने चाहिए। इसके अलावा liver फंक्शन टेस्ट कराना चाहिए, यह देखने के लिए कि कहीं jaundice तो नहीं हो गया है। अगर jaundice है तो वो कितना लेवल है jaundice का। ये सब चीज़ें पता करने के बाद अगर हमें ऐसा मिलता है कि CBD stone है या CBD stone डाउटफुल है, तो इसे कंफर्म करने के लिए हमें Ercp टेस्ट कराना चाहिए, जो कि एक स्पेशलाइज्ड टेस्ट है, एक तरह का एमआरआई है जो स्पेशली gallbladder और bile ducts के लिए ही होता है। इससे हमें ये कंफर्म हो पाता है कि पेशेंट को CBD stone है या नहीं है। अगर पेशेंट को CBD stone कंफर्म हो गया है, चाहे वो अल्ट्रासाउंड पे है या एमआरआई पे है, तो फिर पेशेंट को हमें ERCP के लिए लेना होता है। ERCP बेसिकली एक एंडोस्कोपिक प्रोसीजर है, जिससे endoscopy के ज़रिए डुओडनम में जाया जाता है और डुओडनम के ज़रिए bile duct में जाते हैं और स्टोन रिमूव करते हैं। CBD stone रिमूव करने के बाद सीबीडी में एक स्टेंट डाल दिया जाता है, जिससे कि पेशेंट को कोलेंजाइटिस ना हो, यानी bile duct का इन्फेक्शन ना हो। और इसके बाद जब भी ये ERCP करके स्टोन रिमूव कर दिया जाता है, स्टेंट डाल दिया जाता है, उसके बाद पेशेंट की gallbladder की सर्जरी की जाती है, जो जनरली ERCP के एक या दो दिन बाद हम लोग करना प्रेफर करते हैं। और जब पेशेंट की gallbladder की सर्जरी हो जाती है, उसके लगभग फोर टू सिक्स वीक बाद हम लोग स्टेंट निकलवाना प्रेफर करते हैं। कुछ केसेस में वेरिएशन है, कुछ सर्जन्स थोड़ा जल्दी स्टेंट निकलवाना प्रेफर करते हैं, टू टू थ्री वीक्स बाद भी निकलवा देते हैं, मगर हम लोग प्रेफरेबली फोर टू सिक्स वीक्स बाद स्टेंट निकलवाना प्रेफर करते हैं gallbladder की सर्जरी के बाद। अब कई बारी ऐसे केसेस आते हैं कि पेशेंट का Ercp हुआ था, उनको CBD stone भी निकल गया था और उनको स्टेंट भी डाल दिया गया था, मगर पेशेंट ने किसी वजह से gallbladder की सर्जरी नहीं कराई और वो भूल गए कि उनको स्टेंट डला हुआ है। तो ऐसे केसेस में वो स्टेंट अगर लंबे समय तक रहता है तो स्टेंट ब्लॉक होने का रिस्क रहता है। स्टेंट ब्लॉक होने के केसेस में jaundice और इन्फेक्शन और स्टेंट के अलोंग भी stones दोबारा डेवलप होने का रिस्क बना रहता है। इसीलिए हमें स्टेंट एटलीस्ट या तो gallbladder की सर्जरी करानी चाहिए या फिर स्टेंट फोर टू सिक्स वीक बाद हमें रिमूव करा देना चाहिए, या रिमूव नहीं कराना चाहिए बल्कि चेंज करा देना चाहिए, क्योंकि अगर हम रिमूव कराते हैं तो फिर से gallbladder stone स्लिप होने का रिस्क रहता है। इसीलिए जब भी CBD stones डेवलप हो जाते हैं, स्टेंट डाल दिया जाता है, उसके बाद हमेशा gallbladder की सर्जरी करनी होती है। अब कई बार gallbladder के अलावा जो cbd stones हैं वो काफ़ी बड़े होते हैं साइज़ में, जैसे दो सेंटीमीटर, ढाई सेंटीमीटर या मल्टीपल cbd stones होते हैं। तो ऐसे केसेस में Ercp से पूरी तरह cbd stones रिमूव करना कई बारी पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो ऐसे केसेस में सर्जरी के ज़रिए cbd stones रिमूव किए जाते हैं, जिसको लैप्रोस्कोपिक सीबीडी एक्सप्लोरेशन भी कहते हैं, या कई केसेस में ओपन सर्जरी भी करी जाती है। अगर किसी पेशेंट को cbd stones बार बार डेवलप हो रहे हैं तो ऐसे केसेस में उनकी जो common bile duct है उसे डुओडनम में यानी इंटेस्टाइन में ड्रेन कर दिया जाता है, जिसको कोलिडोकोडुओडनोस्टमी भी कहते हैं। तो अगर किसी पेशेंट का Ercp से CBD stone रिमूव नहीं हो पाया है तो उन केसेस में सीबीडी एक्सप्लोरेशन की ज़रूरत पड़ती है और उसके बाद जब common bile duct से जो स्टोन निकाल दिए जाते हैं उनको या तो bile duct को प्राइमरी रिपेयर कर दिया जाता है या फिर उसको डुओडनम के साथ जोड़ दिया जाता है। ज़्यादातर केसेस में जब भी Ercp करके CBD stones रिमूव किए जाते हैं, स्टेंट डाला जाता है, उसके बाद दो तीन दिन में पेशेंट की gallbladder की सर्जरी कर दी जाती है और उसके तकरीबन महीने भर बाद स्टेंट रिमूव कर दिया जाता है और ज़्यादातर पेशेंट्स को कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, बहुत ज़्यादा लंबे फॉलोअप की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो अगर आप इससे रिलेटेड कुछ डिस्कशन करना चाहते हैं तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं।